एक और नोट, जैसे एफ डैश ए क्या रिप्रेजेंट करता है, कैसे लिखते हैं इसको definition wise, limit x is tending towards a f x minus f a नीचे एक्स माइनस ए, मतलब ये जो दो लिखा हुआ है ना उन दोनों का डिफरेंस यहाँ लिखो और इन्हीं के आगे एफ एफ लगा के ऊपर लिख दिया, ये ठीक है। ये एक्स हमेशा ऐसे ही होता है, ए कहाँ से आता है, जहाँ पे डेरिवेटिव चाहिए। तो मान लीजिए एफ डैश फोर चाहिए तो एक्स टेंडिंग टुवर्ड्स फोर, फिर यहाँ पे एक्स और फोर लिखा है तो यहाँ पे भी एक्स माइनस फोर लिख दिया, ऊपर एफ एक्स लिख दिया इसके ऊपर, इसके ऊपर एफ फोर लिख दिया, और बीच में एज इट इज माइनस। ये ठीक है। ये तो अगर बच्चों की तरह रटना चाहो तो लॉजिकली वैसे हम समझा चुके हैं इसका ज्योमेट्रिक मतलब क्या होता है, कहाँ से आया है। अच्छा, y is equal to f x में जैसे ये जो एफ एक्स है वो तो y का वैल्यू हो गया when x is equal to x, x का वैल्यू जब x है तब ये y का वैल्यू। एफ ऑफ ए क्या है, ये भी y का वैल्यू है when x is equal to a, ये ठीक है। ये तो मतलब कुछ ऐसे लिखा हुआ है कि नीचे तो मान लिया x two minus x one लिखा है, दो एक्स का वैल्यू लिखा है, ये भी एक्स का वैल्यू, ये भी एक्स का वैल्यू। ऊपर जो लिखा है ये इसी एक्स पे ये वाई का वैल्यू है और इस एक्स पे ये वाई का वैल्यू। तो एक्स टू पे अगर वाई का वैल्यू मान लिया वाई टू है और एक्स वन पे मान लिया वाई का वैल्यू वाई वन है, तो ऊपर y two minus y one लिखा है, ये ठीक है। तो अगर मैं मान लिया एक्स को, ये ठीक है, एक्स वन से एक्स टू तक ले गया तो वाई कहाँ से कहाँ तक जाएगा, वाई टू से वाई वन तक, ये ठीक है। तो अब मैं इसको ऐसे बोल सकता हूँ, चेंज इन एक्स कितना हो गया, x two minus x one, तो चेंज इन वाई कितना हो गया, y two minus y one, यहाँ तक ठीक है। इसके बाद y two minus y one, तो मान लिया मैं एक्स को एक्स वन से एक्स टू तक लेके गया तो एक्स की वैल्यू में कितना चेंज आया, x two minus x one, तो करस्पॉन्डिंगली ग्राफ के ऊपर वाई की वैल्यू में कितना चेंज आया, y two minus y one. तो अब बेसिकली ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, y two minus y one upon x two minus x one क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, this is representing change in y upon change in x, यहाँ तक ठीक है। या फिर हम इसको ऐसे बोल सकते हैं, this is equals to change in y, ये ठीक है, पर यूनिट एक्स।
ये ठीक है, मान लिया x two minus x one पाँच हो गया, तो x को पाँच बढ़ाने पे y का मान लिया इतना वैल्यू बढ़ रहा है, तो x को अगर मैं एक ही यूनिट बढ़ाऊं तो कितना वैल्यू बढ़ेगा? जैसे मान लिया मान लिया से दिस इज फाइव और y के वैल्यू में डिफरेंस दस का आ गया, तो इस बात का मतलब क्या निकल रहा है कि अगर मैंने x को फाइव बढ़ाया तो y का वैल्यू दस यूनिट बढ़ गया। तो अगर मैं x को फाइव ना बढ़ा के x को एक ही बढ़ाऊं तो y कितना बढ़ना चाहिए? ऑफकोर्स टू यूनिट्स। तो वो टू कहाँ से आ गया? टेन अपॉन फाइव से। तो ये बेसिकली हमें क्या दे रहा है? Change in y per unit of x. ये ठीक है, इसको हम ऐसे ही बोल सकते हैं average rate of change of y। ये ठीक है, y मतलब किस रफ्तार से चेंज हो रहा है विद रिस्पेक्ट टू x। ठीक है, जैसे मान लिया ग्राफ के ऊपर अगर मैं देखना चाहूँ, मान लिया ये x1 है, ये x2 है, ये y1 है, ये y2 है, तो ग्राफ तो ये ऐसे जा रहा है। ठीक है, ग्राफ अगर कहीं पे ज़्यादा स्टीप हो गया, जैसे मतलब तुम देखो अगर ग्राफ मान लिया ऐसे, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा x बढ़ाया और यहाँ पे उतना ही x बढ़ाया, तो यहाँ तो y में बहुत अंतर आ जाएगा, यहाँ तो y में निग्लिजिबल अंतर आया। तो अगर ग्राफ ज़्यादा स्टीप है उसका मतलब क्या है कि y ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है। Y अगर मान लिया फ्लैट टाइप है, जैसे सॉरी ग्राफ अगर फ्लैट टाइप है जैसे यहाँ पे, तो y आराम आराम से बढ़ रहा है, इसका मतलब ये। तो अगर मैं इसकी बात करूँ a से लेके b तक जाने की, तो a से b तक ग्राफ तो तुम्हें दिख रहा है कि इसका स्टीपनेस चेंज होता जा रहा है, ये ठीक है, मतलब b के पास तो ये ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है, a के आसपास ये आराम आराम से बढ़ रहा है, तो इसलिए एवरेज वर्ड यूज़ किया गया है, मतलब a से b तक जाने में ऑन एंड एवरेज इस रेट से बढ़ रहा है, ये ठीक है, मतलब इसको हमने कांस्टेंट रेट मान लिया। तो ये जो बेसिकली रेट है वो ए बी का रेट रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि ए बी एक स्ट्रेट लाइन है, तो <clears throat> लाइन का स्लोप तो कांस्टेंट होता है, या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं लाइन के बढ़ने की रफ्तार जो है वो बराबर होती है। जैसे अगर मैं इसको ऐसे बोलूँ कि एक लाइन के ऊपर यहाँ पे x को एक यूनिट बढ़ाओ तो भी y उतना ही बढ़ेगा जितना यहाँ पे x एक x को एक यूनिट बढ़ाओ तो भी y उतना ही बढ़ेगा। मतलब x पे सॉरी स्ट्रेट लाइन के ऊपर y के बढ़ने का रेट हमेशा फिक्स होगा। ठीक है, तो बेसिकली हम अभी बात क्या कर रहे हैं यहाँ पे कि अगर मैं a से b तक जाऊँ तो जो एवरेज रेट है, वो इस लाइन के रेट के बराबर है। ये ठीक है? And that average rate is nothing but y two minus y one upon x two minus x one ठीक है? बट जो ग्राफ का एक्चुअल रेट है, वो तो हमें दिखाई दे रहा है। इस ग्राफ में और उस लाइन के बीच में तो ये अंतर है डिफरेंस है। ये ठीक है? उसका मतलब क्या है कि ग्राफ पे तो एक्चुअल में क्या हो रहा है कि ए के आसपास तो आराम आराम से बढ़ रहा है बी के आसपास तेज़ी से बढ़ रहा है और एवरेज मिला के वो ए बी के बराबर आ गया ए बी के बराबर आ गया। ठीक है? मतलब ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है, ये एवरेज वैल्यू देगा एग्जैक्ट वैल्यू नहीं देगा। ठीक है? ऐसे देखो एवरेज रेट तो इस लाइन का रेट हो गया एक्चुअल रेट जो है वो तो एक कर्व पे अलग अलग आएगा हर जगह। ठीक है? ये मान लिया कितना हो गया एक्स वन ये एक्स टू तुम इसको ऐसे देखो, अगर मैं एक्स टू को यहाँ पे लेने की बजाय यहाँ ले लूँ, ऐसे तो अब एवरेज रेट इस लाइन का रेट हो जाएगा, इस इंटरवल के ऊपर। मतलब जो इंटरवल था, उसको मैंने मान लिया आधा कर दिया। आधा करने से क्या हो गया कि ये जो लाइन है वो कर्व के पास आ गया। कर्व के पास आने का मतलब क्या है कि ये जो एवरेज रेट है वो एक्चुअल के पास आ गया। ठीक है, जैसे यहाँ तो इतना गैप था, यहाँ तो ग्राफ आराम आराम से बढ़ रहा था, फिर तेज़ी से बढ़ रहा था, लाइन पे कांस्टेंट बढ़ रहा है। बट आधा करने से क्या हो गया कि जो एरर है कम से कम, जो एक्चुअल में और एवरेज में जो एरर है वो थोड़ा बेटर हो गया, कम हो गया एरर। ठीक है, तो एक बार और, अगर मान लिया मैंने ऐसे लिया, ये ठीक है, या फिर मैंने आधा लिया तो ये और पास आ गया लाइन, फिर उसका भी अगर मैंने आधा लिया तो ये और पास आ गया। तो अगर मैं ऐसे जो राइट वाला पॉइंट है उसको कर्व के ऊपर ले जाऊँ, मान लिया अगर मैं बी को कर्व के ऊपर चला के ए की तरफ ले जाऊँ, तो जो एवरेज है वो एक्चुअल के पास आता जाएगा। ये ठीक है, उसका मतलब क्या है, यहाँ पे इस एक्सप्रेशन से हमने शुरू किया था, जो x माइनस ए है this is nothing but x two और एक्स वन। तो अगर मैं x2 को x1 की तरफ ले जाऊँ तो ये कहाँ जाएगा, जीरो की तरफ। ये ठीक है, उससे क्या होगा कि ये वाला जो क्वांटिटी है ये बेसिकली क्वांटिटी क्या रिप्रेजेंट करता है, एवरेज रेट। ये ठीक है, ये जो एवरेज रेट है वो एक्चुअल के पास जाएगा। तो अगर ये मान लिया एवरेज रेट पाँच की तरफ जा रहा है तो उसका मतलब क्या है कि पाँच एक्चुअल रेट हो जाना चाहिए। अगर ये ये जैसे जैसे एक्स ए की तरफ जा रहा है वैसे वैसे मान लिया ये वाला वैल्यू, लिमिट की बात नहीं करें, केवल ये जो अंदर एक्सप्रेशन लिखा है ये फाइव की तरफ जा रहा है, तो उसका मतलब क्या है कि फाइव ही एक्चुअल रेट होगा, तभी एक्चुअल रेट की तरफ जा रहा है। ये एक्सप्रेशन फाइव की तरफ जा रहा है, इस बात का मतलब क्या है कि इसका जो लिमिटिंग वैल्यू है ये ये पूरा फिर फाइव आना चाहिए।
तो अब इसको हम ऐसे ही बोल सकते हैं कि ये जो क्वांटिटी है, एक तो हमने जैसे पहले एक्सप्लेन किया ग्राफिकली ये क्या रिप्रेजेंट करता है, this represent slope of the tangent. और अभी जो हम डिस्कस कर रहे हैं this also represents instantaneous rate of y with respect to x. ये ठीक है। अब हम इसको ऐसे बोल सकते हैं कि f x minus f a upon x minus a, this is average rate of change of y, ये ठीक है, with respect to x. Now if x approaches towards a, तो फिर fx minus fa upon x minus a, this will approach towards, ये ठीक है, actual rate of change of y, या फिर जिसको हम बोलते हैं instantaneous, instantaneous rate of y, ये ठीक है। Hence this implies limit x is turning towards a, fx minus f of a upon x minus a is nothing but instantaneous rate of change of y, ये ठीक है, y मतलब that is fx with respect to x, यहाँ तक ठीक है। वैसे f डैश a हमें क्या देता है, डेरिवेटिव देता है, डेरिवेटिव मतलब डिफरेंशियल देता है। तो शायद तुम्हें ये सब तो पता होगा कि एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स आता है, साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स आता है, वो सब इसी लिमिट को कैलकुलेट करके निकाला गया है। अगर मैं बोलूँ ना एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स कैसे आ गया, ये लिमिट कैलकुलेट करो, एफ एक्स की जगह एक्स स्क्वायर रखो, फिर ये कैलकुलेट करो, वो टू एक्स आ जाएगा अपने आप, ठीक है। तो वो वाले फॉर्मूले सब यहाँ से प्रूव किए गए, जो डिफरेंशिएशन वाले फॉर्मूले, ठीक है। अभी हम क्या बात करें कि जैसे मान लिया y is equal to x square है, तो y डैश कितना हो जाएगा टू एक्स। तो ये हमें क्या दे रहा है, ये हमें दे रहा है instantaneous rate change of y इस ग्राफ का। कहाँ पे instantaneous rate change of y, वो इसमें जैसे टू एक्स में एक्स आ रहा है, तो एक्स अगर अलग अलग रखोगे तो इसका मतलब क्या है, ये वैल्यू अलग अलग आएगा। उसका मतलब क्या है कि जो ग्राफ है उस पर भी, ग्राफ तो ऐसे बनेगा एक्स स्क्वायर के, तो इस पे भी अलग अलग पॉइंट्स पे अलग अलग रेट है, जैसे जैसे इसमें x ज़्यादा रखेंगे वैसे वैसे बढ़ जाएगा। उसका मतलब है जितना हम आगे जाएंगे उतना ही ग्राफ ज़्यादा स्टीप होता जा रहा है। स्टीप क्यों होता जा रहा है? क्योंकि ये वैल्यू बढ़ता जा रहा है। उसका मतलब क्या है, x को थोड़ा सा बढ़ाने पे y ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है। जैसे मान लिया अगर इसमें मैं x is equal to one रखूँ तब तो y डैश कितना हो गया टू। अगर x is equal to मान लिया थ्री रखूँ तो y डैश कितना हो गया सिक्स। तो ये टू और सिक्स वैल्यू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है थियोरेटिकली? वो हमें ये बता रहा है कि वन के आसपास थियोरेटिकली अगर मैं x को एक यूनिट बढ़ाऊं तो y दो यूनिट बढ़ जाएगा। Y डैश दो आने का मतलब क्या है कि y के बढ़ने की रफ्तार दो है। उसका मतलब क्या है, x को अगर एक बढ़ाओगे तो y दो यूनिट बढ़ जाएगा, ठीक है। बट ये हमने क्या बोला थियोरेटिकली कि इस पॉइंट पे अगर मैं x को एक यूनिट बढ़ा दूं तो y दो यूनिट बढ़ जाना चाहिए, ठीक है। बट ये एक्चुअल नहीं है। क्यों नहीं है एक्चुअल? क्योंकि अगर ये x is equal to one है, थोड़ा सा आगे गए, ये मान लिया x is equal to two है, तो एक थोड़ा सा आगे जाने पे क्या हो गया, रेट फिर चेंज हो गया। तो जो एक्चुअल में अगर मैं एक यूनिट बढ़ाऊंगा तो y तो दो यूनिट से ज़्यादा बढ़ेगा। वो तो इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे इंस्टेंटेनियस रेट क्या है, मतलब इस पॉइंट पे टेंडेंसी क्या है y के बढ़ने की, वो दो है। ये ठीक है। उसको जब मैं ये बोला ना x को एक यूनिट बढ़ाऊं तो y दो यूनिट बढ़ जाएगी, क्रूडली बोला जा रहा है, दिस इज नॉट एक्चुअल. अगर x को वा, वाकई में एक यूनिट बढ़ाओगे तो y तो दो यूनिट से ज़्यादा बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा दो यूनिट से ज़्यादा? क्योंकि इस पॉइंट के थोड़ा सा आगे जाने पे रेट और ज़्यादा हो जाएगा, थोड़ा सा और आगे जाने पे और ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। X is equal to three पे अगर मैं एक यूनिट बढ़ाऊं क्रूडली वापस, not actually, x is equal to three पे इंस्टेंटेनियस बिहेवियर क्या है फंक्शन का कि x को एक यूनिट बढ़ाने पे y छः यूनिट बढ़ जाएगा, तो ये तो बहुत तेज बढ़ रहा है इसके कंपैरिजन में। तो सही बात है, अगर x is equal to तीन पे तुम ग्राफ देखोगे तो वो और ज़्यादा स्टीपर है, यहाँ पे तो कम स्टीप था, आगे जाके और स्टीप हो गया, इसलिए यहाँ रेट ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। तो अब फाइनली हम ये भी बोल सकते हैं कि अगर हमसे पूछा है ना कि ये लिमिट क्या रिप्रेजेंट करता है, तो इसको हम ऐसे एक तो ये बोल सकते हैं कि this is nothing but f dash a, ठीक है, differential of f x at x is equal to a. फिर हम बोले उसका ज्योमेट्रिकल मतलब क्या है, तो उसका मतलब ये है कि this represent slope of the tangent at x is equal to a if exist. ये भी हो गया। फिर तीसरा डेफिनेशन अभी हमने क्या बताया, this also represents rate of change of y with respect to x. एक पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर हमने ये लिमिट एवेल्युएट किया, मान लिया x is equal to four पे ये लिमिट एवेल्युएट किया और ये लिमिट एवेल्युएट करके आंसर हाफ आया, तो उस हाफ का मतलब क्या होगा, क्रूडली उसका मतलब ये होगा कि x को अगर एक यूनिट बढ़ाओगे तो y हाफ यूनिट बढ़ेगा, ठीक है। इसका वैल्यू अगर नेगेटिव आ जाए तो उसका मतलब क्या होगा, उसका मतलब ये होगा कि फिर x को बढ़ाने पे y बढ़ नहीं रहा है, y घट रहा है। जैसे मान लिया अगर इस लिमिट को कैलकुलेट करके वैल्यू माइनस थ्री आ जाए तो इस बात का मतलब ये होगा कि उस पॉइंट पे अगर थियोरेटिकली मैं x को एक यूनिट बढ़ाऊं तो y तीन यूनिट से घट जाएगा, वहां पे नेगेटिव वैल्यू आ गई। ठीक है।